नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
जरीपटका क्षेत्र में शहीद हेमू कालानी की पुण्यतिथि पर कालानी का नमन किया गया। सर्वप्रथम शहीद हेमू कालानी की प्रतिमा पर अखिल भारतीय सिंधी समाज विदर्भ प्रांत के अध्यक्ष गोवर्धन कोडवानी, राष्ट्रीय सलाहकार सुंदरलाल तारवानी, राष्ट्रीय सचिव दौलत कुंगवानी, राष्ट्रीय सचिव सतीश मीरानी, श्रीचंद मेहनानी, हरीश मुलचंदानी, राजा केवल रामानी, डॉक्टर सुमित जग्यासी तथा अन्य मान्यवरों ने माल्यार्पण कर और पुष्प चढ़ाकर श्रद्धांजलि दी। इस अवसर पर अखिल भारतीय सिंधी समाज के अध्यक्ष गोवर्धन कोडवानी ने प्रस्तावना रखते हुए बताया कि अमीर शहीद हेमू कालानी के बलिदान को युगों युगों तक याद रखा जाएगा। साथ ही राष्ट्रीय सचिव दौलत कुंगवानी ने आज के युवाओं को शहीद हेमू कालानी से प्रेरणा लेकर समाज व देश के लिए कार्य करते हुए देश का नाम रोशन करने की सलाह दी। विदर्भ प्रवक्ता अशोक आहूजा ने बताया कि शहीद हेमू कालानी में सात वर्ष की खेलने कूदने वाली उम्र में ही देश की आजादी का जज्बा भरा हुआ था। वे अंग्रेजों के खिलाफ आवाज बुलंद करते रहते थे। उसके अलावा हथियारों से लदी ट्रेन को रोकने के लिए उन्होंने पटरी तोड़ी और पकड़े जाने पर उन्हें अंग्रेज सरकार द्वारा अपने साथियों का नाम बताने पर शर्तिया माफी भी दी जाने वाली थी, लेकिन उन्होंने शहादत के रास्ते को चुनना बेहतर समझा। आफ्ताब Nagpur हफ्ते अकलीम हजरत सैयद मोहम्मद ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का अंग्रेजी कैलेंडर की तिथि के अनुसार 27 जनवरी को जन्मदिन मनाया जाता है। इस वर्ष कोरोना के नए वेरिएंट ने विकराल रूप धारण कर लिया है। फलस्वरूप प्रशासन और पुलिस विभाग की ओर से सार्वजनिक रूप से उत्सव मनाने की पाबंदियां लागू की गई है। इन दिशा निर्देशों को ध्यान में रखते हुए पारंपरिक संदल निकालने की मनाही है। अतः दरबार ताजुल औलिया के फर्जदे सज्जादा नशीन सैयद जरबीर ताजी व सैयद तालेफ ताजी ने अकीदतमंदों से गुजारिश की है कि घरों में रहकर ही बाबा जान का जश्न मनाएं। इस बार सज्जादा नशीन हाउस में बिना लोगों की मौजूदगी में सादगी से केक काटा जाएगा और जरूरतमंदों को भोजन दिया जाएगा। आजादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा गणतंत्र दिवस समारोह का 23 से 26 जनवरी 2022 को दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur परिसर में आयोजन किया जा रहा है। इस समारोह में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन केंद्र द्वारा किया जाएगा। इन सभी कार्यक्रमों को दर्शक प्रत्यक्ष रूप से उपस्थित रहकर तथा केंद्र के फेसबुक पेज पर देख सकते हैं। 23 जनवरी 2022 को सुबह 9 बजे केंद्र के फेसबुक पेज पर सिद्धि विनायक पब्लिसिटी के कलाकारों द्वारा प्रस्तुत देशभक्ति पर गीतों का कार्यक्रम देखा जा सकता है तथा शाम 6 बजे नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर आधारित डांस ड्रामा की प्रस्तुति होगी। ये प्रस्तुति प्रयास बहुउद्देशीय सामाजिक संस्था Nagpur की कलाकार सुश्री प्रियंका ठाकुर और अन्य कलाकारों द्वारा दी जाएगी। 24 जनवरी 2022 को शाम 6 बजे बाबू खड़से द्वारा शहनाई वादन की प्रस्तुति दी जाएगी। इसके पश्चात स्वर संगम सांस्कृतिक मंच के किशोर हम्पी होली एवं अन्य कलाकारों द्वारा देशभक्ति पर आधारित नृत्य एवं गीत की रंगारंग प्रस्तुति दी जाएगी।
25 जनवरी 2022 को दोपहर चार बजे ये हिंदुस्तान मेरा देशभक्ति गीतों का कार्यक्रम प्रस्तुत किया जाएगा। ये प्रस्तुति प्रफुल्ल माटेगांवकर एवं अन्य कलाकारों द्वारा दी जाएगी। श्री राधा कृष्ण हॉस्पिटल Nagpur में 150 बेड सभी चिकित्सा सुविधाओं के साथ उपलब्ध है। समीपवर्ती रामटेक में ग्रामीण अंचल के मरीजों को चिकित्सा सुविधा मुहैया कराने के लिए 100 बेड का अस्पताल शुरू हुए छह महीने से भी अधिक समय हो गया है। राधाकृष्ण हॉस्पिटल ट्रस्ट के अध्यक्ष गोविंद पोद्दार बताते हैं कि चिकित्सा सुविधाओं का निरंतर विस्तार कर हर जरूरतमंद को इलाज उपलब्ध कराने के साथ साथ गरीबों के निःशुल्क ऑपरेशन भी किए जा रहे हैं। स्वास्थ्य जागरूकता और निःशुल्क चिकित्सा शिविरों का आयोजन लगातार हो रहा है। पोद्दार ने बताया कि इन दोनों प्रोजेक्ट्स के बाद अब इस तीसरे प्रोजेक्ट को साकार करते समय हमारा प्रयास है कि कोई बीमार न पड़े। इसके लिए रामटेक में बहुत जल्द एक विश्व स्तरीय नेचुरोपैथी सेंटर शुरू करने की योजना पर तेजी से काम जारी है। हम बीमार ही न हो, इस बात को स्पष्ट करते हुए उन्होंने कहा कि हम स्वस्थ रहेंगे तो बीमार ही नहीं पड़ेंगे। स्वस्थ रहने की शुरुआत हमको खुद से करनी होगी। हम लगन से काम करेंगे और आगे बढ़ेंगे। इसी अहम मकसद को लेकर रामटेक में नेचुरोपैथी सेंटर हम शुरू करने जा रहे हैं। इसके लिए हमने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के साथ टाई अप किया है। विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया के साथ चेंबर के पदाधिकारियों ने ऊर्जा मंत्री व Nagpur जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के बेजनबाग के निवास स्थान में जाकर सदिच्छा भेंट की। अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया ने चेंबर की ओर से नितिन राउत को नव वर्ष की शुभकामनाएं व बधाई देकर उनसे चेंबर के नव वर्ष 2022 के कैलेंडर का अनावरण करने का निवेदन किया। नितिन राउत एवं उपस्थित चेंबर के पदाधिकारियों ने चेंबर के नव वर्ष के कैलेंडर का अनावरण किया। डॉक्टर नितिन राउत ने चेंबर के माध्यम से सभी को नव वर्ष की शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन वायरस का संक्रमण महाराष्ट्र राज्य में तेजी से फैल रहा है और Nagpur शहर में भी संक्रमण का असर रहा है। शासन प्रशासन व आम जनता के सहयोग से ही संक्रमण को फैलने से रोका जा सकता है। उन्होंने Nagpur की आम जनता व व्यापारी समुदाय से निवेदन किया है कि सभी नागरिक नियमों के तहत जल्द से जल्द कोविड वैक्सीन ले तथा नियमों को सख्ती से पालन करें। इस अवसर पर चेंबर के सर्वश्री अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया, दीपक अग्रवाल आदि मान्यवर उपस्थित थे। हर साल की तरह इस साल भी स्वर्गीय गोविंदलाल हरिलाल कनौजे बहुउद्देशीय संस्था की ओर से स्वर्गीय गोविंदलाल की सातवीं पुण्यतिथि के अवसर पर गरीब व जरूरतमंद छात्रों को संस्था अध्यक्ष राजश्री मांडलकर के हस्ते छात्रवृत्ति का वितरण किया गया ताकि वे शिक्षण क्षेत्र में आगे बढ़ सके। प्रमुख अतिथियों के रूप में पूर्व उप महापौर व नगर सेवक किशोर कुमेरिया, नगर सेवक मनोज चापले, नगर सेवक हरीश दिंकोडवार आदि मान्यवर उपस्थित थे। सर्वप्रथम उपस्थित मान्यवरों ने स्वर्गीय कनौजे की तस्वीर पर माल्यार्पण कर अपनी श्रद्धांजलि दी और उनके कार्यों का स्मरण किया। इस अवसर पर वरिष्ठ नागरिक सुरेश गुप्ता, वामनराव वैद्य, जानराव जी दुधे, कल्पना वैद्य एवं लता राउत का सत्कार शॉल, श्रीफल, पुष्पगुच्छ व मोमेंटो देकर किया गया।
इस मौके पर प्रणोती धवड़, रूपाली मोरे, बबीता सोनटक्के ने डोनेशन के तौर पर चेक संस्था को प्रदान किया। कार्यक्रम में संस्था के सर्व पदाधिकारी व नागरिकगण बड़ी संख्या में उपस्थित थे। अंत में अल्पहार के साथ कार्यक्रम का समापन हुआ। महावितरण के Nagpur परिक्षेत्र के प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी Nagpur और Nagpur परिमंडल के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के ने शुक्रवार को परिमंडल में विविध स्थान पर भेंट देकर बिजली बिलों की बकाया वसूली अभियान की प्रत्यक्ष समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने अनेक स्थानों पर बिजली उपभोक्ताओं से सीधे भेंट कर संवाद साधा, उनकी समस्याओं को जाना और उनसे महावितरण के बिजली बिल का भुगतान नियमित रूप से करने की अपील भी की। इस कारण इस माह सात कृषि उपभोक्ताओं समेत करीब 36 उपभोक्ताओं ने करीब नौ लाख बयासी हजार रुपए के बिजली बिल का भुगतान किया है। बकाया राशि का भुगतान न करने वाले बिजली ग्राहकों की बिजली आपूर्ति भी खंडित की गई है। विभिन्न उपभोक्ताओं पर बड़ी मात्रा में बिजली बिल की राशि बकाया होने के कारण महावितरण की आर्थिक स्थिति बेहद खराब हो गई है, इसलिए हर तरफ बकाया वसूली का अभियान जोरों पर है। इसी अभियान के तहत महावितरण के Nagpur परिक्षेत्र के प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी Nagpur और Nagpur परिमंडल के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के ने शुक्रवार को परिमंडल में विविध स्थानों पर भेंट देकर बिजली बिलों की बकाया वसूली अभियान की प्रत्यक्ष समीक्षा की। कोरोना महामारी को नियंत्रित करने के लिए टीकाकरण सबसे प्रभावी तरीकों में से एक है। Nagpur मनपा Nagpur शहर में अधिक से अधिक पात्र व्यक्तियों के टीकाकरण के लिए एक अभियान को प्रभावी ढंग से लागू कर रही है। निगम के इस अभियान को शहर के नागरिकों का अच्छा प्रतिसाद मिल रहा है। शुक्रवार को Nagpur शहर में टीकाकरण की खुराक 35 लाख के स्तर को पार कर गई है। 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिक Nagpur शहर में 15 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों और बूस्टर डोज के लिए कुल पैंतीस लाख चौहत्तर हजार सात सौ अठारह टीकाकरण खुराकें पूरी की जा चुकी है। पहली खुराक का टीकाकरण लक्ष्य से अधिक हो गया है और अब तक इक्कीस लाख छह हजार सात सौ चालीस टीकाकरण किए जा चुके हैं। 15 से 18 साल के बच्चों को कुल छियासठ हजार टीके और इक्कीस हजार पाँच सौ इक्कीस बूस्टर डोज दिए जा चुके हैं। Nagpur शहर में टीकाकरण के लिए पात्र सभी व्यक्तियों का टीकाकरण जल्द से जल्द पूरा करने के लिए शहर के विभिन्न हिस्सों में लगभग 150 टीकाकरण केंद्र स्थापित किए गए हैं। 18 वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों को टीका लगाया जा रहा है। सेंट्रल रेलवे ने बिलासपुर तिरुनेलवेली एक्सप्रेस में एक जनरेटर कार के स्थान पर स्थायी आधार पर एक सेकंड सीटिंग सह ब्रेक वैन कोच लगाने का निर्णय लिया है, जिसका विवरण इस तरह है। गाड़ी संख्या दो दो छह दो शून्य तिरुनेलवेली बिलासपुर एक्सप्रेस तिरुनेलवेली में 23 जनवरी 2022 से प्रभावी गाड़ी संख्या दो दो छह एक नौ बिलासपुर तिरुनेलवेली एक्सप्रेस बिलासपुर में 25 जनवरी 2022 से प्रभावी यात्री से ये परिवर्तन अमल में लाए जा रहे हैं। केवल कंफर्म टिकट वाले यात्रियों को ही बोर्डिंग की सुविधा उपलब्ध होगी। यात्रा और गंतव्य पर सभी मानदंडों कोविड 19 से संबंधित एसओपी का पालन करते हुए इन ट्रेनों में बोर्डिंग की अनुमति होगी।
आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय सुबह 10 से लेकर शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। कर्मवीर एडवोकेट दादा साहेब कुंभारे परिसर स्थित इंटरनेशनल ड्रैगन स्कूल की ओर से स्कूल अध्यक्ष व पूर्व राज्य मंत्री एडवोकेट सुलेखा कुंभारे व सचिव महादेव खैरे के मार्गदर्शन में बाबू हरदास एलन एवं कर्मवीर एडवोकेट दादा साहेब के स्मृति दिवस पर उनकी तस्वीरों पर माल्यार्पण कर सामूहिक अभिवादन किया गया। इस मौके पर Sukeshni Murarkar, dragon international school की प्राचार्य Ashlesha Mishra, Jagtap sir, Jumde madam, Bobde madam, Wase madam, Sukesh sir, Vishakha Patil, Barapatre madam, Mankar sir, Adhau sir, Jyotsna Meshram, Mangala Gajbiye, Kiran Shyam Kunwar, Sarita Bhartiya, Amreen madam, Poonam Prasad, Pushpa Wandile आदि मान्यवर उपस्थित थे। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर तीन हजार से अधिक वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे दो लाख बारह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे सोलह सौ रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत पांच मामलों में बारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और उनसे अठारह सौ रुपए का जुर्माना वसूला गया है। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने ये आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। आजकल नागरिक अक्सर कम निवेश में ज्यादा रिटर्न्स पाने की लालच में आ जाते हैं, जो कई मामलों में नुकसानदेह साबित हो सकता है। इंटरनेट में आजकल कुछ ऐसे लिंक्स और साइट होते हैं जो दरअसल सत्य को छुपाते हैं। कम निवेश में ज्यादा रिटर्न्स दिलाना या लोगों को भयभीत करके किसी स्कीम के लिए पंजीकरण कराने हेतु प्रेरित किया जाता है, लेकिन इन साइट्स के पीछे साइबर अपराधियों के नापाक मंसूबे और उनका स्वार्थ छिपा है। इसलिए लालच, डर और कम निवेश में ज्यादा रिटर्न्स दिलाने वाली चीजों से दूर रहकर आर्थिक, मानसिक और सामाजिक नुकसान से बचा जा सकता है। लेकिन दुर्भाग्य से नागरिक इस गलत रास्ते पर चले जाते हैं। नागरिकों की इसी मानसिकता का नाजायज फायदा उठाते हुए साइबर अपराधियों ने 2021 में 3000 से अधिक नागरिकों को ठग कर 15 करोड़ रुपए का गबन किया है। इसलिए ऑनलाइन डील करते समय नागरिक सतर्क रहने का आह्वान साइबर विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों ने किया है। साइबर अपराधी इतने चालाक हैं कि वे हर बार नए तकनीक अपना लेते हैं, अतः नागरिकों को सतर्क रहना होगा। इस आशय के विचार हाल ही में आयोजित एक पत्रकार सम्मेलन में साइबर सेल के अधिकारियों ने व्यक्त किए।
हाल ही में महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले के आपत्तिजनक बयान ने स्थानीय राजनीति में गर्मी बढ़ा दी है। भाजपा के वरिष्ठ नेताओं की ओर से नाना पटोले के इस वक्तव्य की घोर निंदा की गई है। इसी कड़ी में हाल ही में विधायक कृष्णा खोपड़े ने भी इस वक्तव्य की घोर निंदा की। साथ ही राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर महाविकास आघाड़ी के किसी भी नेता के खिलाफ कोई वक्तव्य कहा गया होता तो मुंबई से पुलिस आती, लेकिन जब अब बात प्रधानमंत्री के बारे में आपत्तिजनक बयान दिया गया है तो क्या राज्य सरकार सोई है? ये सवाल विधायक कृष्णा खोपड़े ने किया है। कामठी के मोक्षधाम में शेड निर्माण करने की योजना नवनिर्वाचित विधान परिषद सदस्य व पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले के प्रयास व निधि से पूर्ण होने की कगार पर है। ज्ञात हो कि मौजूदा हालत में अंतिम संस्कार के दौरान ग्रामीणों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। बरसात में शवों का अंतिम संस्कार करने में अक्सर परेशानी होती है। मोक्षधाम समिति के हरिशंकर गुप्ता, डॉक्टर संदीप कश्यप, एडवोकेट गोपाल शर्मा, विनोद संगेवार ने बताया कि पीडब्ल्यूडी के कामठी विभाग के डिविजनल इंजीनियर आरिफ शेख व इंजीनियर विशाल मारकवाड़ की देखरेख में मोक्षधाम सेठ के निर्माण कार्य को गति मिली है। उन्होंने ये भी बताया कि चारों बर्निंग शेड व शोक सभा हॉल में आने जाने वाले रास्तों पर हो रहे निर्माण कार्य भी पूर्ण हो चुके हैं। शोक सभा हॉल में ग्रेनाइट लगाने का कार्य भी लगभग पूरा हो चुका है। उन्होंने ये भी बताया कि पानी की टंकी, पार्किंग व्यवस्था, कंपाउंड वॉल, विसावा चबूतरे के कार्य भी पूर्ण होने की कगार पर है। नगरधन भंडार बोड़ी जिला परिषद क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले काचुरवाही में विभिन्न विकास कार्यों का भूमि पूजन राज्य के पशु संवर्धन, दुग्ध व्यवसाय विकास एवं खेल मंत्री सुनील केदार, जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे और जिला परिषद सदस्य दूधराम सवालाखे के हाथों संपन्न हुआ। वर्ष 2021-22 में जिला खनिज निधि के अंतर्गत काचुरवाही में विज्ञान केंद्र के निर्माण हेतु तेरह लाख पचास हजार रुपए एवं जिला परिषद स्कूल काचुरवाही में कक्षा कमरे के निर्माण हेतु तेरह लाख पचास हजार रुपए के साथ ही काचुरवाही में शिक्षक विधायक अभिजीत वंजारी ने मंजूरी दिए परमात्मा एक भवन के निर्माण पर सदिच्छा भेंट कर कार्य का निरीक्षण किया गया। कार्यक्रम में मंत्री सुनील केदार, जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, जिला परिषद सदस्य दुधराम सवालाखे, जिला परिषद सदस्य तपेश्वर वैद्य, Nagpur जिला कांग्रेस अध्यक्ष राजेंद्र मुलक, सरपंच शिशुपाल अतकरे, ग्राम पंचायत सदस्य नरेंद्र बावनकुले, मनोज सहारे, लक्ष्मण मेहर, सचिव समाधान वानखेड़े आदि मान्यवर उपस्थित थे। राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज Nagpur विश्वविद्यालय ने अपने कर्मचारियों की सुविधा के लिए बयानबे आवासों का निर्माण किया था। जिन कर्मचारियों को ये आवास प्रदान किया गया है वे किसी अन्य कर्मचारी या उपकिरायेदार को काम पर नहीं रख सकते हैं। हालांकि नियमों के अनुसार अगर वे ऐसा करते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और पुलिस में शिकायत दर्ज कराई जाएगी। ये नियमों में स्पष्ट तरीके से कहा गया है। लेकिन तीन अपात्र परिवार Nagpur विश्वविद्यालय के आवासों में रह रहे हैं। आरटीआई से खुलासा हुआ है कि यूनिवर्सिटी ने उनके खिलाफ की गई कार्रवाई के बारे में कोई ठोस जानकारी नहीं दी। उपराजधानी के एक आरटीआई कार्यकर्ता अभय कोलारकर ने आरटीआई के तहत Nagpur विश्वविद्यालय से संपर्क किया था। उन्होंने Nagpur विश्वविद्यालय द्वारा कर्मचारियों को उपलब्ध कराए गए आवास के बारे में पूछा था।
कि कितने आवास खाली है और कितने स्थानों पर अपात्र व्यक्तियों का कब्जा है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार Nagpur विश्वविद्यालय ने अपने कर्मचारियों के लिए बयानबे आवासों का निर्माण किया है। इनमें से उनचालीस आवास खाली है। ये आवास केवल उन कर्मचारियों को दिया जाता है जिनके पास Nagpur में घर नहीं है, लेकिन परिसर में रह रहे अपात्र परिवारों पर होने वाली कार्रवाई का कोई जिक्र नहीं किया गया है। कामठी जय भीम प्रवर्तक लोकप्रिय बाबू हरदास एलन स्मृति समिति व प्रज्ञापुत्र प्रकाशन हरदास नगर के संयुक्त तत्वावधान में हरदास स्मृति स्मारक बुद्ध विहार आकांक्षी स्टडी सेंटर कामठी में प्रोफेसर डॉक्टर आशीष गजानन थुल द्वारा लिखी गई जय भीम चे प्रवर्तक लोकप्रिय बाबू हरदास एलन ये संशोधात्मक किताब का विमोचन किया गया। साथ ही इस मौके पर पत्रकारों को स्मृति चिन्ह व पुष्पगुच्छ प्रदान कर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता भदंत नाग दीपंकर थेरो ने की एवं प्रमुख अतिथि के रूप में सामाजिक न्याय विभाग के प्रादेशिक उपायुक्त डॉक्टर सिद्धार्थ गायकवाड़, बिंझाणी नगर महाविद्यालय के professor doctor Afroz Hanif Shaikh, doctor Chandrashekhar Patil, doctor Madhukar Wasnik, PWS महाविद्यालय प्रशांत हंसराज नगरकर, आकांक्षा स्टडी सेंटर के डायरेक्टर ओम प्रकाश टेम्भुर्णे आदि गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। कार्यक्रम का प्रस्ताविक भाषण, मंच संचालन व आभार प्रदर्शन संस्था के मार्गदर्शक भदंत नाग दीपंकर थेरो ने किया। हाल ही में कामठी शहर के गणमान्य व्यक्तियों ने मोटर स्टैंड चौक स्थित मेन रोड पर मुख्य मार्ग में स्वतंत्र सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर प्रवेश द्वार बनाने की मांग की है। इसके लिए उन्होंने तहसीलदार अक्षय पोयाम के नाम प्रेषित ज्ञापन नायब तहसीलदार आर टी उइके को सौंपा है। ज्ञापन सौंपने वाले प्रतिनिधि मंडल में सतीश मामलीवार, राजेश पिल्ले, बॉबी महेंद्र, अनिल गंडाइत, निकेश टेकाड़े, आकाश भोगे, पवन शिंदे, अविनाश वांदिले, रितेश नेवारे, कुणाल उके आदि गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि खेतीबाड़ी के काम में अब ड्रोन और नैनो यूरिया के इस्तेमाल को बढ़ाया जाएगा। केंद्र सरकार इस दिशा में विशेष पहल करेगी। हाल ही में शहर में आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए गडकरी ने कहा कि खेतों में कीटनाशक के छिड़काव के लिए अब ड्रोन का इस्तेमाल बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। उन्होंने बताया कि जो ड्रोन 6 लाख रुपए तक के पड़ते थे, उन्हें इथेनॉल का उपयोग और अन्य तकनीकी बदलावों की मदद से अब केवल 1.5 लाख रुपए में ही उपलब्ध कराया जाएगा। वहीं उन्होंने नैनो यूरिया के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि इसके इस्तेमाल से देश के हजारों करोड़ रुपए बचेंगे, जो यूरिया आयात करने पर खर्च होते हैं। उन्होंने कहा कि ड्रोन के जरिए खेतों में नैनो यूरिया इस्तेमाल करने से सिर्फ तीस फीसदी यूरिया बर्बाद होगा, जो पहले सत्तर फीसदी तक हुआ करता था।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।